नमस्कार दोस्तों, मैं Sanjay Kumar my garden channel में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो आप देख रहे हैं ये कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आज हम लगाएँगे। कड़ी पत्ता को कटिंग से, बीज से Grow कर सकते हैं या नर्सरी से लेकर आ सकते हैं। हम ये प्लांट नर्सरी से लेके आए हैं और हमें पचास रुपये का ये प्लांट मिला है और आज हम इसको लगाएँगे। कड़ी पत्ता किचन में और मेडिसिन में काफ़ी यूज़ किया जाता है, तो हर घर में एक कड़ी पत्ता होना चाहिए। जब भी आप कोई नया प्लांट लगाए, कटिंग लगाए या पौधे को रिपोर्ट करें तो फरवरी मार्च में ही करें या फिर बरसात के मौसम में करें। ये दिन काफ़ी अच्छे होते हैं। तो इसको हम ये बारह बाई बारह का हमारा Grow बैग है, इसमें लगाएँगे। इसमें हमने मिट्टी डाल के रखी हुई है। मिट्टी कैसे डालते हैं, Grow बैग में कैसे बनाते हैं, इसकी वीडियो में पहले बनाई हुई है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, आप देख सकते हैं कि Grow बैग में मिट्टी कैसे भरते हैं और मिट्टी कैसे बनाते हैं। तो, तो जिस थैली में ये लगा हुआ है उसको हम फाड़ लेते हैं। उसको फाड़ कर हम इसमें लगाएंगे। अगर आपकी जो पॉट जो आप प्लांट लेके आए हैं उसकी मिट्टी आड़ है तो आप थोड़ी सी उसको हटा भी सकते हैं मिट्टी को। अगर मिट्टी ठीक है तो क्या आप ऐसे भी लगा सकते हैं। तो ये मिट्टी बिल्कुल ठीक है और ज़्यादा रूट भी इसमें नहीं है, तो हम इसको ऐसे ही लगा देंगे। इसको बीच में रख के इसके चारों तरफ मिट्टी से उसको हम बैग को भर देंगे। तो हमने ये बीच में लगा दिया है और इसके चारों तरफ हम मिट्टी अब डाल देंगे और इसको मिट्टी से भर देंगे। इसको आप ज़मीन में या पॉट में दोनों जगह लगा सकते हैं। अगर आपके पास ज़मीन है तो आप ज़मीन में इसको लगा सकते हैं या फिर आप बड़े पॉट में लगाएं। जैसे जैसे हमारा बारह बाई बारह का Grow बैग है तो इसमें लगा रहे हैं, काफ़ी अच्छा बड़ा बैग है तो काफ़ी अच्छा बड़ा प्लांट होता है, तो अच्छा प्लांट बनेगा अगर बड़े बैग में लगाओगे या पॉट में लगाओगे। तो इसको हमने मिट्टी से भर दिया है। अब इसमें वाटरिंग करेंगे और वाटरिंग इतनी करेंगे कि जो हमारे नीचे तक मिट्टी है वो गीली हो जाए। एक बार वाटरिंग करने के बाद तब दोबारा वाटरिंग करेंगे जब इसकी मिट्टी सूख जाएगी। जब तक मिट्टी सूखे ना तब तक तो आप दोबारा वाटरिंग ना करें। तो ओवर वाटरिंग से एक प्लांट है वो ख़राब हो जाते हैं, सड़ जाते हैं। इसको हम धूप में ही रखेंगे। तो इस प्रकार आप कड़ी पत्ता लगा सकते हैं। बहुत आसान है लगाना, आप भी अपने घर में कड़ी पत्ता लगा सकते हैं। Thank you watching for this video.